दोस्तों, आज के इस video में में हम आपको बताएंगे कि आप plastic का aadhar card, pvc aadhar card को कैसे आप ऑर्डर कर पाएंगे अपने मोबाइल से ऑनलाइन। घर बैठे अगर आप plastic का कार्ड देख, देखे होंगे जो plastic का होता है, देखिए इस तरीके का होगा, तो वो plastic का जो ये aadhar card है वो ये कैसे मिलेगा आपको, कैसे कहाँ से ऑर्डर करना होगा, कैसे आपके घर तक पहुँचेगा, है स्टेप बाय स्टेप दिखा देंगे कि आप pvc aadhar card को कैसे घर बैठे ऑनलाइन डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर चैनल पहली बार विजिट के चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पाए पसंद आए वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए लेकर चलते हैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर, दिखाते हैं स्टेप बाय स्टेप कैसे आप पीवीसी plastic का aadhar card कैसे ऑनलाइन कर पाएंगे।
तो दोस्तों, pvc aadhar card बनाने के लिए, pvc aadhar card को डाउनलोड करने के लिए, pvc आधार की डिटेल्स चेक करने के लिए और pvc आधार, आधार को अपने घर तक मंगवाने के लिए आपको क्या करना होगा, चलिए आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ अपने आ जाएंगे किसी एक ब्राउज़र में और हम यहाँ पे आप एक क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। UIDAI, ये ऑफिशियल वेबसाइट, सॉरी ऑफिशियल दोस्तों लिंक यहाँ पे आ जाएगा aadhar card का, यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा दोस्तों यहाँ पे इंटरफेस आता है। यहाँ अपनी लैंग्वेज सिलेक्शन के लिए बताया जाएगा, हम यहाँ पे अपनी भाषा सिलेक्शन कर लेंगे, अपने हिसाब से आप करिएगा। <clears throat> यहाँ थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे और दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको बहुत से ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ ऊपर गेट आधार का, नीचे अपडेट आधार का और इस तरीके से आधार सर्विस का, इस तरीके से आपको ऑप्शन बहुत से मिलेंगे यहाँ पे। तो हमें जो है pvc आधार को ऑर्डर करना है यहाँ पे। तो फर्स्ट वाले पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो फर्स्ट वाला है गेट आधार, इसी में आपको देखिए दिखाई दे रहा होगा ऑर्डर आधार pvc card का। दोस्तों हम यहाँ इसी पे कर देते हैं क्लिक, यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे और उसके बाद कुछ इस तरीके से हमारा दोस्तों नेक्स्ट अब इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए लॉगिन का ऑप्शन बता रहा है, वेलकम टू माय आधार, फिर उसके नीचे लॉगिन का ऑप्शन, उसके नीचे आधार डाउनलोड आधार का, और ये देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा ऑर्डर आधार pvc card का ऑप्शन। दोस्तों यहाँ बहुत से सारे ऑप्शन, यहाँ check Aadhaar pvc card status बनाने के बाद अगर स्टेटस चेक करना चाहते हैं वो यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो आज हम आपको pvc aadhar card को ऑर्डर करना बता रहे हैं, तो चलिए यहाँ पे दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे ऑर्डर आधार pvc card वाले पे हम दोस्तों यहाँ कर देते हैं क्लिक। यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो हमारे पास इस तरीके से इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे एक आधार नंबर, एक इनरोलमेंट आईडी से, तो आपके पास अगर आधार नंबर बन चुका तो डाल सकते हैं। दूसरा एक सेकंड ऑप्शन है इनरोलमेंट आईडी जो होता है aadhar card के लिए अप्लाई करवाते हैं वहाँ पर मिलता है, अगर उसे चाहें तो यहाँ पर डाल करके और फिर एक कैप्चा कोड होगा उसे यहाँ पर फिल करेंगे।
दोस्तों अगर आपका मोबाइल नंबर नहीं लगा है आधार में तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है, ये देखिए यहाँ पे जो है my mobile number is not registered, अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो चलिए यहाँ पर जो है हम मोबाइल नंबर को डाल लेते हैं। यहाँ पर टिक आउट करेंगे और यहाँ मोबाइल नंबर को डाल देंगे, यहाँ डाल देंगे और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। जैसे ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो ओटीपी जनरेटेड सक्सेसफुली हमारे मोबाइल नंबर पर ओटीपी दोस्तों जा चुकी है। हमें यहाँ पर ओटीपी को फिल करना। दोस्तों यहाँ पे हमारी ओटीपी आ चुकी है, हम ओटीपी को यहाँ पे फिल कर लिए हैं और यहाँ टर्म एंड कंडीशन वाले पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे और नीचे सबमिट वाले पे क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे due to privacy reason demographic data Aadhaar number और यहाँ पर जो है हम ओके कर देंगे। यहाँ पे जब ओके करेंगे तो हमारा दोस्तों नेक्स्ट इस तरीके से इंटरफेस आएगा और यहाँ पे देखिए एक टिकआउट का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ I hereby confirm the tight, यहाँ से आपको कंफर्म करना है, पढ़ने के बाद कंफर्म करना है। तो यहाँ हम जो है इसे टिकाउट इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ confirm term and condition accept करना होता है और फिर नीचे आपको एक मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, एक कैंसिल का। तो हमें अब यहाँ पर पचास रुपये का पेमेंट दोस्तों करना होता है। हम एक पेमेंट वाले पर क्लिक कर देंगे। जब क्लिक करेंगे तो हमारा ये लिंक सीधे डायरेक्ट हो जाएगा पेमेंट के लिए। यहाँ देखिए चूज ए पेमेंट ऑप्शन, यहाँ पर देखिए फर्स्ट आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पचास रुपये का आपका पेमेंट कटने वाला है। तो यहाँ चूज ऑप्शन बता रहा है आप पेमेंट कैसे करेंगे। यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एक क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग है, वॉलेट है, यूपीआई है या व्हाट्सएप से, आप चाहे जैसे चाहें वैसे पेमेंट कर सकते हैं। तो एक ऑप्शन यहाँ से चूज कर लेंगे हम जिसे हमें पेमेंट करना है। तो हम यहाँ कार्ड वाले से करना, तो यहाँ हम कार्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ कार्ड नंबर डालना है, फिर एक्सपायरी एक्सपायरी डेट और सीवीवी कोड और नेम ऑफ कार्ड यहाँ पे डाल करके और यहाँ टर्म एंड कंडीशन फिर आगे नेक्स्ट करते हैं। चलिए डाल लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे card number, expiry date, CVV code और नाम डाल करके और यहाँ नीचे एक टिकआउट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे हम कंफर्म यहाँ से कर देंगे और यहाँ प्रोसीड वाले पे फिर क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ सेंड ओटीपी, हमारे बैंक को जो है एक ओटीपी जाएगा अकाउंट पर और यहाँ ओटीपी हमें डालना है, फिल करना है, ओटीपी डाल लेते हैं यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे हमारा ट्रांजैक्शन जो है फेल हो चुका है। यहाँ बता रहा है reason bank denied transaction on the card. दोस्तों यहाँ बैंक की कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से हमारा ट्रांजैक्शन यहाँ पे फेल हो चुका है, लेकिन पेमेंट और डेट का सारा डिटेल्स यहाँ पे, अमाउंट जितना है यहाँ पे देख लीजिए, ये सारा नंबर, ट्रांजैक्शन का स्टेटस फेल हो चुका है, पेमेंट ये है और यहाँ पर reason bank denied transaction on the card, यहाँ से प्रॉब्लम की वजह से यहाँ से कैंसिल कर दिया है। आप इतना कर देंगे और आपका आधार कार्ड दोस्तों यहाँ से जो है ऑर्डर हो जाएगा और आपका कार्ड आप तक पहुंच जाएगा। तो, तो यहाँ से हमारा आधार कार्ड के लिए अप्लाई हमने कर दिया है। पेमेंट हमारा प्रॉब्लम हो गया, हम दोबारा में इसे पेमेंट कर देंगे और कोई दिक्कत नहीं होगी और ऑर्डर हो जाएगा। उसके बाद एक आपके पास बिल प्रिंट रसीद आ जाएगी, उसे आप सुरक्षित अपने पास दोस्तों रख लेंगे और उसी से एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, उसी से आप चाहें तो अपना आधार कार्ड जो है स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने pvc aadhar card को online order कर सकते हैं, बुक कर सकते हैं और ये आपके घर के पते पर जो एड्रेस आप फिल होता है आधार कार्ड पे, वो घर के पते पर आपका एक हफ्ते के अंदर डाक के माध्यम से आपके घर तक आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अपने आधार को आप online order कर सकते हैं। और देखिए हमारा पेमेंट कर चुका है, उसका एसएमएस हमें प्राप्त हो चुका है। किसी रीज़न की वजह से दिक्कत हो चुकी है, तरीके से हमारा एसएमएस भी हमें प्राप्त हो चुका है। आप रसीद अपनी वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे ताकि कहीं पर दिक्कत ना हो। तो आज की जानकारी में अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो आज की वीडियो में इतना, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय।